सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप capcut एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और capcut एप्लीकेशन में आपको कुछ इस तरह से प्रॉब्लम देखने को मिलती है, no internet connection, connect to the internet and try again. अगर आप जब भी फ़िल्टर्स या इफ़ेक्ट्स लगाने का ट्राई करते हैं अपने capcut एप्लीकेशन में, तो आपको इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए करना क्या है मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। जब भी आप यूज़ करेंगे, आपको इफ़ेक्ट्स वगैरह यूज़ करेंगे या फिर कुछ भी फ़िल्टर्स वगैरह डालेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। इसको दूर करने के लिए आपको क्या करना मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल से काम आपको कर लेने हैं, दो से तीन ट्रिक आपको बताऊँगा, सभी को अप्लाई करना होगा। सबसे पहले तो मोबाइल की सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। देन उसके बाद मैनेज ऐप्स पर आना है। यहाँ पर आपको आपके मोबाइल के भी जितनी भी एप्लीकेशंस होगी सभी देखने को मिल जाएंगी। आपको यहाँ पर सर्च बार में capcut को सर्च कर लेना है। जैसे आप capcut को सर्च करेंगे, अब यहाँ से इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर स्टोरेज देखने को मिल रहा है, स्टोरेज पर आइए, यहाँ से क्लियर डेटा और इसका क्लियर कैच कर दीजिए। एक बात का ध्यान रखना है आपने, यहाँ पर क्लियर ऑल डेटा नहीं करना है, सिर्फ क्लियर कैच करना है। यहाँ से क्लियर कैच करिए, देन उसके बाद आ जाइए बैक। आपको ये काम ज़रूर करना होगा। देन उसके बाद आपके मोबाइल में ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको बैकग्राउंड डाटा, या फिर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेस। यहाँ पर आइए, ये आपके मोबाइल में बंद होंगे, इनको आप जो है टिक करके ओके कर दीजिए। और बैकग्राउंड डाटा भी आपका बंद होगा। आपके मोबाइल में बैकग्राउंड डाटा के नाम से एक ऑप्शन आएगा यहाँ पर, तो उसको आप ऑन कर दीजिए। ये काम आपको ज़रूर से कर देने हैं। देन उसके बाद नीचे की तरफ आपको देखने को मिल रहा होगा फोर स्टॉप। यहाँ पर अनइंस्टॉल की साइड में आप फोर स्टॉप देख सकते हैं। एक बार अपनी एप्लीकेशन को फोर स्टॉप कर लीजिए तो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। ये सब काम करने के बाद डायरेक्टली बैक आ जाइएगा, प्ले स्टोर में आइएगा। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको सर्च कर लेना है vpn। यहाँ पर बहुत सारी एप्लीकेशंस आपको देखने को मिल जाएंगी। किसी भी vpn को आप जो है यहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। यहाँ पे ये vpn है, मैंने इसको इंस्टॉल करके रखा हुआ है, तो यहाँ से इसको यूज़ करके मैं आपको दिखाऊंगा। आप किसी भी vpn को यूज़ कर सकते हैं वैसे तो। तो जैसे कि आप देख सकते हैं vpn है, ऊपर की तरफ आपको एक अर्थ बनी दिख रही है, इस पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर सभी सर्वर्स वगैरह आ जाएंगे। सबसे पहले सिंगापुर का सर्वर है, इस पर आपको सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से कनेक्ट हो जाना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कनेक्टेड।
तो आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ भी vpn लिखा आ चुका है। अब आप जो है यहाँ पर अपनी capcut एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं। फिर आपको इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं आएगी, नो इंटरनेट कनेक्शन का एरर जो है फिर आपको देखने को नहीं मिलेगा। फिर आप अपनी capcut एप्लीकेशन को यूज़ कर पाएंगे। यही कुछ आपको करना होगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइज होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.